असलाम अलेकुम से वालीकुम असलाम अलेकुम जी सेख मेरा सवाल था कि अगर जैसे बीवी ने गुस्वे में खुला बोल दिया और फिर पांट-थेस मिनिट बाद वो बोली कि नहीं वो तो गुस्वे में थे तो अभी कुछ ऐसा नहीं है जिस तरह से हमारी शरीयत ने मर्द को तलाक देने का हक दिया है कि अगर वो बीवी से जुदा होना चाहे तो तलाक दे दे इसी तरह से शरीयत में अदल करते हुए आउरत को भी यह हक दिया है कि अगर वो किसी वज़े से माफूल वज़े से अपने शोहर से अलग होना चाहती है तो खुला का मुतालबा कर सकती है लेकिन दोनों के प्रोसेस में थोड़ा सा फर्क है फर्क क्या है कई एक फरूख है लेकिन यहां पर जो जानना आपके लिए जरूरी है वो यह कि अगर शोहर ने बीवी को तलाक बोला तो यहां पर बीवी की रिजामंदी का कोई दखल नहीं है कि बीवी कहेगी हाँ मैंने आपका तलाक कबूल किया तब तलाक होगी नहीं शोहर ने तलाक बोला तलाक हो गई ठीक है जी से उसके बाद बीवी इदद गुजारेगी और उससे शोहर से फिर जुदा हो जाएगी लेकिन खुला में थोड़ा सा इसे डिफरेंस है खुला में बीवी शोहर से मतालबा करेगी कि मुझे खुला चाहिए आपसे देखे तलाक में वो मतालबा नहीं कर रहा है कि भाई आप क्या राजी हो मैं तलाक देना चाहता हूँ आपको नहीं बीवी मतालबा करेगी कि मुझे आपसे खुला चाहिए अब शोहर की रजामंदी यहां पर जरूरी है कि वो कहे कि हाँ मैंने तुम्हे खुला दिया मैंने तुम्हे तुम्हे तलाग दिया और एक फर्क ये भी है कि खुला में बीई को खुला के बदले में कुछ माल देना है शोहर को क्योंकि खुला का मुतालबा वो कर रही है उसे कुछ माल खर्च करना पड़ेगा और शोहर को उस पर रजामंदी जाहिर करनी होगी और बाकाइदा खुला देना होगा तब वो खुला होगा सिर्फ बीवी के बोल देने से कि मैंने तुम्हें खुला दिया खुला ने हुआ दोनों की रजामंदी जरूरी है तरफें की रजामंदी खुला के अंदर उसकी वज़े यह है उसकी वज़े यह है कि वो तमाम मौामलाथ जिन में एवज होता है एवज बोले तो मतलब जिसमें कोई माल खर्च किया जाता है लेंदेन होता है वो तमाम मौामलात जिनमें माल का लेंदेन होता है उसमें तरफएन की रजामंदी जरूरी होती है क्योंकि जब लेंदेन हो रहा है तो आप कितना दोगे भाई सामने वाले का भी राज़ी होना जरूरी है तो खुला में चुकी माल का लेंदेन होता है इसलिए तरफएन की रजामंदी जरूरी है एक वज़े तो ये है दूसरी हिकमत इसकी ये है कि अगर बीवी को ये एक्तियार दे दिया जाए शोहर की तरह से कि भाई जैसे ही आपने खुला बोला वैसे ही दोनों के दर्म्यान जुदाई हो गई देखे अर्षद भाई हस रहे हैं तो दुनिया के अंदर हो सकता है 99.99% जो है शादियों का अंजाम खुला होगा जुदाई होगी तो ये हमारी शरीयत की एक बहुत बड़ी हिकमत है कि तलाग के मसले को तो मुकमल शोहर के हाथ में रखा लेकिन खुला के मसले में इतना टाइम दिया कि दोनों आदमी दोनों बैट करके आपस में जो है उसमें तफाहुम कर ले और मामले को हो सकता है मामला सुलच जाए तो यह दोनों में फर्क है तो अगर किसी बीवी ने अपने शोहर को खुला बोला तो उससे जुदाई नहीं होगी शोहर का राजी होना और रिस्पॉंस करना यह जरूरी है जी से इसमें यह था कि उन्होंने बोला मैंने बोला कि कि आपकी जैसी मर्जी है और फिर दस मिनित बाद वो बोले नहीं मैं मतलब गलती हो गई यह तो उसमें से माना जाएगा खुला देखें खिला में आवरत ने कहा मुझे खुला चाहिए जाहिर खुला का एक प्रोसेस है कि खुला चाहिए तो ठीक है आओ बढ़ते हैं बात करते ही मुझे एक लाख रुपया चाहिए दीवी करें नहीं 75,000 मैं दे सकती हूँ बात जो है इस तरह होते होते तै हो गई किसी मबलग पर किसी माल पर अब जो है अब माल तै हो गया उसके बाद शोहर कहेगा कि हाँ अब चलो मैंने आपको खुला दिया इतने माल पर आपकी बात को मैंने चबूल किया अब खुला हुआ लेकिन अगर ये हुआ कि मैं आपसे खुला चाहती हो चुर गरा ठीक है अगर खुला चाहती हो तो चलो खुला का प्रोसेस कर लो जैसी आपकी मरजी तो अभी खुला हुआ नहीं उसका माल भी उसके प्रोसेस का हिस्सा है तो वो शोहर गोया की इतिदाई तो उसे अपनी रिजा मन्दी जाहिर करथा कि हां अगर आपको चाहिए ही तो ठीक है हम लोग बटे कर लेते हैं उसको तो यह खुआ नहीं हुआ जब वो शोहर बोलेगा कि मैंने हां मैंने आपको खुआ दिया य मैंने आपको तलाग दिया तब उखुला हो रहा